Subscribe करें हमारे YouTube channel Astro Vastu expert doctor Sakshi Sanjeev Thakur को और पाएं ज्योतिष से संबंधित जानकारियां। साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
राधे राधे दर्शकों, मैं sakshi Thakur. कैसे हैं आप लोग? आज मैं आपसे बात करने जा रही हूँ, कुंडली में कितने भी बड़े बड़े राजयोग बन रहे हैं, आपकी कुंडली में कितने भी राजयोग बन रहे हैं, लेकिन एक कुंडली में नौ में से एक ऐसा ग्रह होता है, अगर वो खराब हो जाए तो जिंदगी हमारी बर्बाद हो जाती है। वो कौन सा ग्रह है उस बारे में हम चर्चा करेंगे, लेकिन मैं उससे पहले आपको बोलना चाहती हूँ कि मैं sakshi Thakur बहुत स्वागत करती हूँ आपका इस बेहद खास प्रोग्राम में। इसका नाम है क्या कहते हैं आपके सितारे, आपकी बड़ी बड़ी समस्याओं के छोटे छोटे उपाय लेकर हम लोग रोज आपसे मिलते हैं, आपके जीवन से जुड़ी हर समस्या का समाधान करते हैं। तो मेरे प्यारे दर्शकों, आज मैं आपके बात बात करने जा रही हूँ। देखिए, कुंडली में नौ ग्रह होते हैं, नौ ग्रह होते हैं और बारह राशियां होती हैं। शुक्र आपको लग्जरी देता है, शुक्र आपके जीवन को खुशियों से भर देता है। मंगल जो है आपको करोड़ों की संपत्ति दे देता है, आपको दुनियावी फायदा दे देता है, आपको जो है लग्जरी देता है। मंगल भी लग्जरी देता है, शुक्र भी लग्जरी देता है। राहु आपको अचानक पैसा दे देता है रातों रात। राहु का जो है क्या काम होता है, राहु का काम ये होता है कि आंधी तूफान की तरह आपको रातों रात जो है जमीन पर ले आए। और राहु अच्छा हो तो आपको रातों रात स्टार बना देता है। जितने भी फिल्म स्टार्स होते हैं उनके शुक्र राहु बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट होते हैं, बहुत ज्यादा उनके एक्टिव होते हैं। गुरु जो है वो ज्ञान से चाहे तुम कितने ही परिपूर्ण हो जाओ, जो है कितने आप कितने ही परिपूर्ण हो जाओ, गुरु का अच्छा होना आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। गुरु आपको ज्ञान देता है, गुरु आपको बरकत देता है। गुरु अगर आपका अच्छा नहीं है तो आपके घर में कितना मर्जी पैसा आ जाए, लेकिन एक रुपए की बरकत जो है वो नहीं होती है। गुरु हमें बरकत के साथ साथ हमें ज्ञान भी देता है। और कुंडली में अगर आपकी चंद्रमा अच्छा नहीं है, चंद्रमा अच्छा नहीं है तो कितने भी राजयोग हो जाएं, कितने भी सुख सुविधाएं हो जाएं, शनि भी आपको शनि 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 अमीर बनाता है। केतु आपको जो है भोग विलास और जो है आनंद की स्थिति, परमानंद की स्थिति जो है वो केतु देव देते हैं। आपका चंद्रमा अगर कुंडली में वीक है तो आप इन सब चीजों का आनंद ही नहीं उठा पाओगे, आपका मन परेशान है। इसलिए ही हर जगह सुनने को मिलता है कि मन से काम करो, मन मन में काम करो, मन में। अपने आपने खुद देखा होगा कि किसी के पास दुनिया की हर वस्तु है जो वो चाहता है, लेकिन फिर भी वो खुश नहीं है। ऐसा क्यों है? क्योंकि चंद्रमा पीड़ित है। चंद्रमा मन का कारक है, मन में संतुष्टि नहीं है। मन में संतुष्टि कैसे आएगी? मन अगर पीड़ित है तो हम कैसे खुश रहेंगे? खुशी का कारक जो है वो मन होता है। तो मन अगर हमारा अच्छा नहीं है तो हमें कोई खुशी नहीं मिल सकती। लाखों करोड़ों रुपए पड़ा हुआ भी आपको जो है मन खराब होगा तो आपका जो है वो बर्बाद हो जाएगा। और दूसरा मेजर प्लैनेट जो होता है हमारा वो होता है बुध। अगर ये दो प्लैनेट आपकी कुंडली में खराब हैं, आपके पास करोड़ों रुपए हैं, अगर आपका बुध खराब है तो उन करोड़ों रुपयों को आप नष्ट कर देंगे, आपको दोबारा से सब कुछ स्टार्ट करना पड़ेगा। आपके माता पिता ने आपको करोड़ों रुपए दिए, लेकिन जो है आप जो है उसको संतुष्ट नहीं हैं, तो आप जो है आपकी बुद्धि का सही इस्तेमाल नहीं करते, लोगों के कहने पे आ जाते हैं, बुद्धि का इस्तेमाल नहीं करते हैं, तो करोड़ों भी आपका जो है वो मिट्टी में मिल जाएगा। क्योंकि बुद्धि ही हमें बताती है कि हमें क्या कार्य करना है, और मन का काम होता है हमें खुश रहना। मन अगर चंद्रमा अच्छा है तो हम खुश रहते हैं, चंद्रमा खराब है तो हम मन से पीड़ित हो जाते हैं, मन से घबराहट होने लगती है, घबराहट, एंजाइटी, टेंशन, डिप्रेशन और ये सब चीज़ें जो है हमारे साथ होनी शुरू हो जाती हैं। अगर एक इंसान कोई बीस हज़ार रुपये भी कमा रहा है ना, या कोई पचास हज़ार रुपये भी कमा रहा है, तो वो भी बड़े आनंद से रहता है। और एक इंसान जो है लाखों रुपए, करोड़ों रुपए महीने के कमा रहा है, वो भी परेशान है। तो ऐसा क्यों है? क्योंकि उसका मन शांत है और दूसरे का मन जो है वो शांत नहीं रह नहीं है। तो इसलिए कहते हैं कि चंद्रमा जो है मनसो मनसो जातक, मन, चंद्रमा जो है मन का कारक है, और मन अच्छा तो कटौती में गंगा। तो दर्शकों, अगर प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और हम लोग आपसे दोपहर को तीन बजे, रात को साढ़े नौ बजे लाइव विश्लेषण में मिलते हैं। दोपहर को तीन बजे और साढ़े नौ बजे। प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और हमसे फ्री कुंडली एनालाइजेशन का हिस्सा बने। अपॉइंटमेंट लेकर भी आप हमसे बात कर सकते हैं, पूरी कुंडली का डिस्कस करवा सकते हैं। अप्रैल के महीने में चार मेजर चेंज जो है वो होने वाले हैं। कौन कौन से चेंज है वो? बृहस्पति का, राहु का, केतु का और शनि का। बृहस्पति देव तेरह अप्रैल को, राहु केतु बारह अप्रैल को और और शनि देव जो है वो उनतीस अप्रैल को बदलने वाले हैं अपनी चाल। तो अगर अपनी कुंडली का आप एनालाइजेशन करवाना चाहते हैं, अपने राजयोगों को खोलना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपकी कुंडली भी ऊंचाई पे जाए और आप भी ऊंचाई पे जाएं, तो प्लीज अपनी कुंडली का एनालाइजेशन करवाइए, पत्रिका पे काम कीजिए ताकि आपकी कुंडली में भी राजयोग जो है वो खुल सके। तो दर्शकों आज के लिए इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए राधे राधे, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय महाकाल, जय महाकाली।